Hello everyone, good morning, welcome to our channel Ab Padhega India। तो आज है 24 DECEMBER और आज के Current affairs के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इस वीडियो के सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और अच्छे लेवल के हैं जो कि आपके आने वाले Exams के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा फ्री स्मार्टफोन योजना की शुरुआत की गई है? यह योजना शुरू की गई है उत्तर प्रदेश में। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। और इस योजना के तहत राज्य सरकार स्नातक और उससे ऊपर के अंतिम वर्ष के छात्रों को स्मार्टफोन और टैबलेट वितरित करेगी। यूपी की बात हो रही है तो राजधानी लखनऊ है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश के हैदरपुर आर्द्रभूमि को रामसर साइट घोषित किया गया है। उनतीसवें हुनर हाट का आयोजन यूपी के रामपुर में किया गया था। इसके अलावा यहाँ नदी पशुपालन कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। साथ ही राज्य सरकार ने जनसंख्या नियंत्रण स्थिरीकरण और कल्याण विधेयक को पारित किया है और अभ्युदय योजना शुरू की गई है, जिसका उद्देश्य है मुफ्त कोचिंग क्लासेज प्रदान करना। सड़कों को गड्ढा मुक्त बनाने के लिए एक विशेष अभियान की शुरुआत हुई है और यूपी मातृभूमि योजना हाल ही में यहाँ पे शुरू की गई है। इसके अलावा निर्भया एक पहल कार्यक्रम भी शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय को हाल ही में बीजिंग ओलंपिक के लिए भारतीय दल के शेफ डी मिशन नियुक्त किया गया है? तो शेफ डी मिशन नियुक्त हुए हैं हरजिंदर सिंह। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हरजिंदर सिंह। तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने हाल ही में ice hockey association of India के महासचिव हरजिंदर सिंह को बीजिंग में होने वाली शीतकालीन ओलंपिक के लिए देश के दल के शेफ डी मिशन के रूप में नियुक्त किया है। 2022 के शीतकालीन ओलंपिक की बात हो रही है तो इसका आयोजन बीस फरवरी, 4 फरवरी से 20 फरवरी 2022 तक चीन की राजधानी बीजिंग में किया जाएगा। दक्षिण कोरिया में 2018 शीतकालीन ओलंपिक और जापान में 2020 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के बाद चीन में यह पहला शीतकालीन ओलंपिक है और इसके साथ ही लगातार तीन ओलंपिक में से सबसे अंतिम ओलंपिक होगा जो पूर्वी एशिया में आयोजित किया जाना है। अगला क्वेश्चन है, बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2021 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो यह खिताब जीता है लोह किन यू ने। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए लोह किन यू.
2021 के बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, जो कि एक वार्षिक टूर्नामेंट है, इसका आयोजन 12 दिसंबर से 19 दिसंबर 2021 तक ह्यूएलवा, स्पेन में आयोजित किया गया था। इसमें सिंगापुर के लोह किन यू ने पुरुष एकल का खिताब जीता है, जबकि जापान की अकाने यामागुची ने महिला एकल का खिताब जीता है। तो इस चैंपियनशिप में पुरुष एकल का खिताब लोह किन यू ने, महिला एकल का खिताब अकाने यामागुची ने, पुरुष युगल का खिताब ताकुरो होकी और युगो कोबायाशी ने, जबकि महिला युगल का खिताब जीता है चेन किंग चेन और जिया यिफैन ने। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्रीय महिला पुरस्कार हाल ही में किसने जीता है? यह पुरस्कार जीता है दिव्या हेगड़े ने। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, दिव्या हेगड़े। दिव्या हेगड़े कर्नाटक की एक भारतीय जलवायु कार्रवाई उद्यमी हैं, जिन्होंने 2021 के क्षेत्रीय एशिया प्रशांत महिला अधिकारिता सिद्धांत पुरस्कार समारोह में नेतृत्व प्रतिबद्धता के लिए संयुक्त राष्ट्र का महिला पुरस्कार जीता है। अन्य विजेताओं में शामिल है युवा नेतृत्व के लिए पल्लवी शेरिंग, लिंग समावेशी कार्यस्थल के लिए NatWest group, gender responsive market place Dharma life, सामुदायिक जुड़ाव और भागीदारी के लिए द वेरी ग्रुप और पारदर्शिता और रिपोर्टिंग के लिए बायोकॉन लिमिटेड इंडिया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया गया है? तो यह दिवस मनाया गया है 23 दिसंबर को। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, 23 दिसंबर। किसान दिवस या राष्ट्रीय किसान दिवस जो प्रत्येक वर्ष 23 दिसंबर को भारत के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती के उपलक्ष्य में पूरे देश में मनाया जाता है। उन्होंने किसान हितैषी नीतियां लाई और किसानों के कल्याण की दिशा में कार्य किया था। वह भारत के पांचवें प्रधानमंत्री थे और उन्होंने 28 जुलाई 1979 से 14 जनवरी 1980 तक प्रधानमंत्री के रूप में देश की सेवा की थी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में पहला शिक्षक विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा? तो यह विश्वविद्यालय स्थापित होगा दिल्ली में। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, दिल्ली। दिल्ली शिक्षक विश्वविद्यालय के स्थापना को मंजूरी मिली है। यह विश्वविद्यालय कक्षा 12 के बाद 4 वर्षीय एकीकृत शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम की पेशकश करेगा। इस कार्यक्रम में BA and BEd, BSc and BEd और बीकॉम एंड बीएड पाठ्यक्रम को शामिल किया जाएगा।
बात हो रही है दिल्ली की, यह एक केंद्र शासित प्रदेश है, साथ ही भारत की राजधानी है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं, उपराज्यपाल अनिल बैजल हैं। दिल्ली ने हाल ही में मेंटर कार्यक्रम की शुरुआत की थी। दिल्ली के रोहिणी में पहली पशु डीएनए प्रयोगशाला स्थापित की गई है। यहाँ पे देशभक्ति पाठ्यचर्या की भी शुरुआत की गई है। इसके अलावा फेसलेस परिवहन सेवाएँ लॉन्च की जाएगी। देश के पहले स्मोक टावर का उद्घाटन किया गया है। बिजनेस ब्लास्टर्स कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। माइक्रोग्रिड प्रणाली का उद्घाटन किया गया है। डिजिटल जनसंख्या घड़ी का भी उद्घाटन हुआ है और रेड लाइट और रेड लाइट ऑन गाड़ी ऑफ अभियान की भी शुरुआत हुई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने पुलिस में ट्रांसजेंडरों के लिए आरक्षण की घोषणा की है? तो पुलिस में ट्रांसजेंडरों के आरक्षण की घोषणा कर्नाटक राज्य सरकार द्वारा की गई है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए कर्नाटक। हाल ही में कर्नाटक सरकार ने ट्रांसजेंडर को पुलिस में एक प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है। पुलिस विभाग में सभी रैंकों पर उन्हें आरक्षण दिया जाएगा। कर्नाटक की बात हो रही है तो राजधानी है बेंगलुरु, मुख्यमंत्री हैं बसवराज बोम्मई, राज्यपाल है थावरचंद गहलोत। विधानसभा सीट है 224, विधान परिषद है 75 और राज्यसभा सीट है 12। राष्ट्रीय उद्यान है बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान और नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान। यहाँ से जुड़े Current affairs की तो चिकमंगलुरु मसाला पार्क स्थापित करने की घोषणा की गई है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला देश का यह पहला राज्य है। राज्य ने पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए 75 होनहार एथलीटों की पहचान के लिए एक समिति का गठन किया है और राज्य में जनसेवक और जन स्पंदन योजना शुरू की गई है। बात हो रही है ट्रांसजेंडरों की तो भारत में पहली ट्रांसजेंडर पुलिस के प्रीतिका यशनी बनी थी, जो भारत की पहली ट्रांसजेंडर महिला पुलिस अधिकारी हैं और उन्हें तमिलनाडु में सब इंस्पेक्टर नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने उड़ान योजना की शुरुआत की है? तो यह योजना शुरू की है राजस्थान ने। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राजस्थान। और इस उड़ान योजना के तहत राजस्थान में 10 से 45 साल तक की एक करोड़ 20 लाख महिलाओं और बालिकाओं को निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन वितरित किया जाएगा। राजस्थान की बात हो रही है, राजधानी है जयपुर, जो पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत और राज्यपाल है कलराज मिश्रा। मुख्य न्यायाधीश है अकील अब्दुल हामिद कुरैशी।
राजस्थान जो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है और यहाँ के सोजत मेहंदी को हाल ही में जीआई टैग मिला है। यहाँ पे वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड स्थापित करने की घोषणा की गई है। मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना की शुरुआत हुई है और मुफ्त कोचिंग क्लासेस के लिए मुख्य अनुप्रति कोचिंग योजना की शुरुआत हुई है। अगला क्वेश्चन है, एनसीआरबी का नया निदेशक हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो एनसीआरबी के नए निदेशक बने हैं विवेक गोगिया। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी विवेक गोगिया। विवेक गोगिया 1990 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं, जो वर्तमान एनसीआरबी के निदेशक रामफल पंवार की जगह लेंगे। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो की बात हो रही है तो यह ब्यूरो जिसका प्रमुख उद्देश्य है भारत की पुलिस के आधुनिकीकरण और सूचना प्रौद्योगिकी में सशक्त बनाना। इसकी स्थापना हुई थी 11 मार्च 1986 को। हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और नए निदेशक बने हैं विवेक गोगिया। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में शराब पीने की न्यूनतम आयु घटाकर कितने वर्ष तक कर दी गई है? तो यह आयु कर दी गई है 21 वर्ष तक। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 21 वर्ष। हरियाणा विधानसभा ने 22 दिसंबर 2021 को एक विधेयक पारित किया जिसमें शराब पीने की न्यूनतम आयु 25 वर्ष से घटाकर 21 21 वर्ष करने का प्रावधान है। हरियाणा आबकारी संशोधन विधेयक हरियाणा आबकारी संशोधन अधिनियम 2021 की धारा 27 में संशोधन करेगा। धारा के तहत किसी भी देशी शराब की थोक और खुदरा बिक्री पहले 25 वर्ष से कम उम्र के व्यक्ति को नहीं दी जाती थी, जो कि अब 21 वर्ष करने का प्रावधान रखा गया है। हरियाणा की बात हो रही है तो राजधानी है चंडीगढ़, राज्यपाल है बंडारू दत्तात्रेय, मुख्यमंत्री है मनोहर लाल खट्टर। हरियाणा राज्य सरकार ने स्मार्ट सिटी परियोजना के तहत नया एकीकृत कमान और नियंत्रण केंद्र शुरू किया है। इसके अलावा देश का पहला मेलिक अनहाइड्राइड कारखाना भी हरियाणा के सोनीपत में स्थापित किया गया है। सरकारी कर्मचारियों को राजनीतिक चुनाव में भाग लेने पर राज्य द्वारा प्रतिबंध लगाया गया है। हिसार हवाई अड्डे का नाम महाराजा अग्रसेन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कर दिया गया है। देश की पहली हाइड्रोजन फ्यूल सेल आधारित ट्रेन यहाँ चलाई गई थी। साथ ही एक जनवरी से एक जनवरी 2022 से सार्वजनिक स्थानों पर बिना टीकाकरण वाले लोगों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है और गुरुग्राम में हेली हब स्थापित करने की घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ ने किस नाम से एक बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो इस बैलिस्टिक मिसाइल का प्रलय नाम है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी प्रलय।
प्रलय जो एक छोटी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है, इसका दूसरी बार सफल परीक्षण किया गया है। इससे पहले 22 DECEMBER 2021 को ओडिशा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से इसका पहला सफल परीक्षण किया गया था। प्रलय मिसाइल 150 से 500 किलोमीटर दूरी की एक बैलिस्टिक मिसाइल है। साथ ही यह जमीन से जमीन पर मार करने वाली शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है। डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation स्थापना हुई थी 1958 को, मुख्यालय है नई दिल्ली और अध्यक्ष है जी सतीश रेड्डी। इसी के साथ Current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इन्हें भी देख लेते हैं। इससे पहले डीआरडीओ ने आकाश एनजी मिसाइल का सफल परीक्षण किया था। इसके अलावा डीआरडीओ ने रुस्तम टू ड्रोन विमान के ऑटोमेटिक उड़ान और लैंडिंग का भी सफल परीक्षण किया है। इसरो ने एटीट्यूडाइनल वेरिएशन का अध्ययन करने के लिए साउंडिंग रॉकेट आर एच फिफ्थ सिक्सटी को लॉन्च किया है। विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 4 से 10 अक्टूबर तक मनाया गया है। आईआईटी मद्रास ने मौसिक माइक्रो प्रोसेसर को हाल ही में विकसित किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने ग्यारहवीं बार राष्ट्रीय बिलियर्ड्स का खिताब जीता है? तो यह खिताब जीता है पंकज आडवाणी ने। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी पंकज आडवाणी। तो हाल ही में पंकज आडवाणी जिन्होंने राष्ट्रीय बिलियर्ड्स में ध्रुव सीतवाला को 9 गेम के फाइनल में 5-2 से हराकर ग्यारहवीं बार चैंपियन बने हैं। इससे पहले पंकज आडवाणी ने एशियन स्नूकर चैंपियनशिप को भी जीता था। इस क्वेश्चन में बात हो रही है स्पोर्ट्स की, तो हाल ही में पीवी सिंधु जिन्हें 2025 तक के लिए बीडब्ल्यूएफ एथलीट आयोग के 6 नियुक्त सदस्यों में शामिल किया गया है। एशियन रोइंग चैंपियनशिप में भारत ने 6 पदक जीते हैं। मैक्स वेरस्टेपेन ने अबू धाबी में एफ वन यानी कि फार्मूला वन चैंपियनशिप को जीता है। नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन ने फीडे विश्व शतरंज चैंपियनशिप को जीता है। एशियन यूथ पैरा गेम्स में भारत ने 41 मेडल जीते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने डिजिटल भुगतान में शीर्ष स्थान हासिल किया है? इसका राइट आंसर होगा option A bank of Baroda. Bank of Baroda जिसने डिजिटल भुगतान में शीर्ष स्थान हासिल किया है। भारत की स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में M E I T Y digital भुगतान डिजिटल भुगतान उत्सव मना रहा है। इस उत्सव के एक भाग के रूप में बैंक ऑफ बड़ौदा को विभिन्न श्रेणियों में वित्त वर्ष 2019-20 और 2020-21 के लिए 5 डिजिधन पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। बैंक ऑफ बड़ौदा की बात हो रही है तो स्थापना हुई थी 20 जुलाई 1908 में। मुख्यालय है वडोदरा गुजरात में। प्रबंध निदेशक और सीईओ हैं संजीव चड्ढा। टैगलाइन है भारत का अंतर्राष्ट्रीय बैंक।
और 2019 में देना बैंक और विजया बैंक को बैंक ऑफ बड़ौदा में मर्ज कर दिया गया था। तो यह था आज के Current affairs का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वीडियो पसंद आता हो तो शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।